हाय गाइस, आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि SafetyNet अपने डिवाइस का आप कैसे पास करें उसके बारे में बताऊंगा। काफ़ी सारी रोम्स होती हैं, जैसे कि कस्टम रोम यूज़ करें या कोई पोर्ट रोम ही हम यूज़ करते हैं, उसके अंदर डिवाइस हमारा प्ले स्टोर not certified दिखाता है, उसको कैसे सर्टिफाइड करना है, SafetyNet यानी कि पास कैसे करना है, उन सभी के बारे में बताने वाला हूँ। बिल्कुल लेटेस्ट जो Magisk आया अभी फिलहाल 24.1 का या प्लस आगे इसके आगे जो आता है, तो उसके बारे में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि लेटेस्ट में आप कैसे कर पाएंगे। हालांकि ओल्ड का वीडियो ऑलरेडी मैं बना रखा हूँ, उसको आपको उसका जो है 24 से पहले वाले जो थे Magisk के, उनकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। लेकिन इसके अंदर आपको मैं SafetyNet के बारे में बताने वाला हूँ। दो मेथड मैं बताऊंगा SafetyNet पास के। एक तो आपका जो है यहाँ पे अगर नहीं होता है तो फिर दूसरे मेथड पे आप जाना। फिलहाल फर्स्ट वाला मेथड सबसे पहले आप फॉलो करना, अगर नहीं होता है तो सेकंड वाला। और सेकंड वाला ही वीडियो जो है यहाँ पे वीडियो जो इतनी लंबी हुई है सेकंड वाले की वजह से ही थोड़ा सा यहाँ पे वीडियो लंबा हुआ है, लेकिन सेकंड पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें जो है मैं बताऊँगा, उस पर डिटेल्स सारी चीज़ें आपको दूंगा, तो वो आप पूरा बिल्कुल लास्ट तक देखना और उसको बिल्कुल भी स्किप मत करना, ताकि आप सही से समझ सको क्या मैं बोलना चाहता हूँ, उसके अंदर क्या समझाना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा उसके अंदर में, तभी आप SafetyNet पास कर पाओगे सेकंड मेथड के अंदर। फर्स्ट वाला कैसा उसके बारे में बताऊंगा और सेकंड में क्या कुछ करना है उसके बारे में बताऊंगा, और लास्ट में आपको ये भी बता दूंगा कि बैंकिंग ऐप कैसे जो है हाइड करते हैं Magisk के थ्रू ही, उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको अपने डिवाइस के अंदर Magisk को इंस्टॉल कर लेना है प्रॉपर तरीके से बिल्कुल। और यहाँ पे जाइजिक्स जो है नो अभी दिखा रहा है, तो इसके बारे में भी आगे बताऊंगा। बाकी मेरा आप देख सकते हो Magisk वैसे बिल्कुल इंस्टॉल्ड है, यहाँ पे लेटेस्ट बिल्कुल इंस्टॉल्ड है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है इसके सेटिंग्स के अंदर में, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे नीचे आना है, और यहाँ पे जो Magisk का सेक्शन है इसमें जाइजिक्स बीटा दिया गया, इसको सिंपली आपको इनेबल करना है। और यहाँ पे इन्फोर्स डिनाई लिस्ट जो दिया गया है इसको भी इनेबल करना है। उसके बाद कॉन्फ़िगर में यहाँ पे जा करके यहाँ सर्च में आपको लिखना है सिंपली गूगल प्ले। यहाँ पे आप जो है गूगल प्ले लिखना या फिर प्ले भी लिख सकते हो, सिर्फ आपको यहाँ पे गूगल प्ले सर्विसेज और गूगल प्ले स्टोर चाहिए तो गूगल प्ले आप लिख देना, दोनों ही यहाँ पे आ जाएंगे, वही दोनों आएंगे। और यहाँ पे आने के बाद सिंपली गूगल प्ले सर्विसेज पे क्लिक करना इस तरीके से, और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जो सबसे पहला देखने को मिलता है com dot google dot android dot G M S, इस पर आपको टिक करना है, इनेबल कर लेना इसको सिंपली। और दूसरा अनस्टेबल वाला जो दिया गया Google com dot google dot android dot G M S unstable वाला, इसको इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पे गूगल प्ले सर्विसेज पे इन दोनों को इनेबल करना है। वहीं प्ले स्टोर के अंदर आपको जो फर्स्ट पे यहाँ पे बेंडिंग वाला दिया गया है इसको आपको इनेबल कर लेना है, ठीक है। ये चीज़ आपको कर लेनी है। उसके बाद आपको अब क्या करना है उसके बारे में आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ से बैक कर लेना है ये चीज़ करने के बाद। और अब हमें चलना है अपने मॉड्यूल के अंदर में, मॉड्यूल्स में सिंपली जाना है। तो जो भी फाइल्स है मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो मॉड्यूल्स में जाने के बाद इंस्टॉल पे जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज, और यहाँ पे जैसे कि SafetyNet पास का ये फिक्स वाला 2.2.1 है, तो इसको आपको फ्लश करना। अगर शो ना करे तो सिंपली आप यहाँ से जो आपका फाइल अगर हाइड रहे तो इसको शो कर लेना। उसके बाद जिस भी फोल्डर पर रखे उस पर जा करके safetynet fix 2.2.1 इसको जो है सिंपली safetynet fix जो पैच है इसको आपको फ्लश करके रिबूट कर देना है। और जैसे ही थोड़ी देर में आपका डिवाइस बूट हो जाए तो बूट होने के बाद प्ले स्टोर पे जाके या फिर पहले भी आप ये चीज़ डाउनलोड कर सकते हो कि यहाँ पे आपको एक ऐप डाउनलोड करना है सेफ्टी नेट चेक करने के लिए। यही ऐप का यूज़ करना सेफ्टी नेट चेक करने के लिए, किसी दूसरे का नहीं। सिंपली YAS लिख करके NAC लिखना है यहाँ पे और इसको आपको सर्च कर देना है तो ये आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। इसको सिंपली आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो इसे आप चाहो तो स्टार्टिंग में भी इंस्टॉल कर लो चेक करने के लिए, तो इसको इंस्टॉल कर लेना है आपको। तो यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद इसके अंदर ही हम चल के आपको दिखा देते हैं सेफ्टी नेट के बारे में। यहाँ पे सेफ्टी नेट यानी कि पास हुआ है कि नहीं हुआ है। तो सेफ्टी नेट अगर आप यहाँ पे देखोगे तो सेफ्टी नेट पास दिखा रहा है, यानी कि हमारा जो है इस मॉड्यूल के थ्रू ही यहाँ पे सेफ्टी नेट पास हो गया है। और काफ़ी लोगों का प्ले स्टोर फिर भी सर्टिफाइड नहीं होता, तो उसके लिए सिंपली प्ले स्टोर के ऐप इन्फो में आना है और प्ले स्टोर के ऐप इन्फो के आने आने के बाद क्लियर स्टोरेज आपको सिंपली यहाँ पे कर देना। अगर मी you I other कोई यूज़ करे तो वहाँ पे भी आपको सिंपली क्लियर स्टोरेज करना है प्ले स्टोर का और क्लियर कर देना है रिसेंट से भी, उसको रिसेंट से हटा देना है और एक बार अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और ओपन करने के बाद जस्ट क्लोज कर देना है उसको, क्योंकि फर्स्ट टाइम में नहीं दिखाएगा, फर्स्ट टाइम में कुछ भी नहीं दिखाएगा, तो सिंपली क्लोज कर देना और फिर थोड़ी देर बाद आपको वापस से अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। और वापस से जब अपने प्ले स्टोर को आप ओपन करोगे तो वहाँ पे आपका जो प्ले स्टोर नॉट सर्टिफाइड दिखा रहा था सेफ्टी नेट पास होने के बाद भी, तो वो आपका यहाँ पे सर्टिफाइड देखने को मिल जाएगा, यानी कि डिवाइस is certified आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से आपका प्ले स्टोर सर्टिफाइड हो जाएगा। तो ये तो आपका यहाँ पे एक मेथड हो गया और एक मेथड, इसी मेथड पे आपको एक चीज़ और बता दूँ कि काफ़ी लोगों का जैसे कि फिर भी सेफ्टी नेट पास नहीं होता इस मॉड्यूल के थ्रू, तो सेकेंड मॉड्यूल भी आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, उसको आप फ्लश कर देना अगर किसी का नहीं होता है, जैसे कि ये तो यूनिवर्सल वाला हो गया, इससे नहीं हो रहा है, ठीक है। तो सेकंड आपको ये मॉड्यूल एक और दूंगा, उसको भी आपको यहाँ पे फ्लश कर देना, सिंपली अपने स्टोरेज में जाना, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जो भी मैं बता रहा हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन पे सभी की मिल जाएगी आपको। और अगर आपका यूनिवर्सल वाले से ना हो तो जैसे कि MagiskHide Props वाला जो है उसको फ्लश कर देना, अगर उससे भी नहीं होता है तो आगे सेकेंड मेथड आपके लिए है, लेकिन यहाँ पे आप इन दोनों को सबसे पहले फर्स्ट मेथड में जो है यहाँ पे ट्राई कर लेना, अगर नहीं होता है तो आपको सेकंड मेथड की तरफ जाना है। ज़्यादातर वैसे आपका यहाँ पे हो जाना चाहिए क्योंकि काफ़ी लोगों का इससे ही हो जाता है। तो ये था हमारा फर्स्ट मेथड जिससे आप यहाँ पे सेफ्टी नेट पास कर सकते हो, जो कि काफ़ी लोगों को हो जाएगा, काफ़ी लोगों को शायद तक ना भी हो। तो अब मैं यहाँ पे उन लोगों के लिए बताने वाला हूँ सेकंड मेथड जिनका यहाँ पे फर्स्ट मेथड से नहीं होने वाला है। तो अब सेकंड मेथड मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना दिखा देता हूँ कि मेरा यहाँ पे अभी आपका जो है इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें ट्राई किया, यहाँ पे दोनों मॉड्यूल फ्लश करके देखा, फिर भी यहाँ पे इसका सर्टिफाइड नहीं हो रहा, ना ही प्ले स्टोर सर्टिफाइड हो रहा, ना ही सेफ्टी नेट पास हो रहा है। यहाँ पे आपको दिखा दूँ दोनों ही यहाँ पे बेसिक हो या फिर cts प्रोफाइल मैच हो, दोनों ही यहाँ पे फेल्ड दिखा रहे हैं। तो जैसे कि आप सीटीएस देखें, अब मैं आपको यहाँ पे प्ले स्टोर भी दिखा देता हूँ कि इसका प्ले स्टोर भी यहाँ पे सर्टिफाइड नहीं है, आप देख सकते हो। यानी कि हमारा यहाँ पे सेफ्टी नेट पास बिल्कुल भी नहीं है, ना ही प्ले स्टोर सर्टिफाइड देखने को मिलता है। तो इसके लिए भी आपको सिंपली magisk को इंस्टॉल कर लेना, अपना लेटेस्ट वाला प्रॉपर तरीके से आप इंस्टॉल कर लेना। अब यहाँ पे आपको क्या करना है सेकंड मेथड के अंदर, तो यहाँ तो आपको ये इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद इसमें भी आपको सेटिंग में ही जाना है और सेम बिल्कुल इसके अंदर भी आपको जाइजिक्स जो है इसके अंदर आकर के इसको इनेबल करना है। यहाँ पे magisk के अंदर आकर जाइजिक्स इनेबल करना है और इन्फोर्स डिनाई लिस्ट, इसको भी इनेबल करना है। और यहाँ पे वापस से कॉन्फ़िगर डिनाई लिस्ट पे जा करके आपको यहाँ पे भी आपको जो है सेम चीज़ गूगल प्ले सर्च करना है। और सर्च करने के बाद यहाँ पे भी सिंपली जो है आप सबसे पहले अपना शो सिस्टम ऐप जो है इनेबल कर लेना ताकि शो करे। तो ये जो है आपको इनेबल कर लेना और गूगल प्ले सर्विसेज पे जाके सेम जो है वही दोनों आपको यहाँ पे भी इनेबल करना है, जो कि जीएमएस वाला है और दूसरा अनस्टेबल वाला। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इनको इनेबल कर लेना है। उसके बाद प्ले स्टोर के अंदर फर्स्ट वाला जो वेंडिंग का दिया है इसको इनेबल कर लेना, जैसे कि हमने फर्स्ट पे किया था, ये कर लेना है। और अब हमें वापस से इसके अंदर भी मॉड्यूल्स के अंदर ही जाना है। तो मॉड्यूल्स में इसके अंदर भी आपको जाना है और मॉड्यूल्स पे जाने के बाद सिंपली इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे जाना है। और यहाँ पे ये वाला मॉड्यूल आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि उसमें सेकंड वाला मॉड्यूल फ्लश करने के बोला था, वही वाला आपको यहाँ पे इसके अंदर फ्लश करना है। Magisk हाइड वाला प्रोप्स जो दिया गया है इसको आपको सिंपली इसके अंदर फ्लश कर देना है और थोड़ा सा वेट करना है। जैसे ही आपका ये मॉड्यूल फ्लश हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे रिबूट सिंपली कर देना है। रिबूट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे रिबूट कर देना है, ठीक है। और थोड़ा सा वेट करना, आपका फ़ोन जैसे ही बूट हो जाएगा उसके बाद आपको सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको देखा दिखा दूँ कि मॉड्यूल जो है इसके अंदर यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। Magisk हाइड प्रॉप्स कॉन्फ़िगर वाला जैसे कि यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे जायक्स हमारा ये सब जो है इनेबल है, यस दिखा रहा है। तो अब मैं आपको यहाँ पे SafetyNet एक बार चेक करा देता हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से देखने को मिल रहा है। ये ऐप आप डाउनलोड कर लेना चेक करने के लिए। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिक है, लेकिन यहाँ पे cts profile मैच अभी फेल दिखा रहा है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पे, यानी कि हमें यहाँ पे मॉड्यूल फ्लश करने के बाद सिंपली प्ले स्टोर के जाना है। प्ले स्टोर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे टर्मिनल सर्च करना है। तो टर्मिनल सर्च करना है, यहाँ पे Terminal Emulator For Android आ जाएगा। तो इसको आपको सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है उसके बारे में आपको यहाँ पे बता दूँ क्या कुछ करना पड़ेगा। अब यहीं पे जो है मेन आपको प्रॉपर ध्यान देना है बिना स्किप किए। अगर स्किप किए कर दिए वीडियो फिर बाद में अगर फेल्ड हुआ तो फिर आप ही जानना, लेकिन अगर आप स्किप नहीं करोगे, प्रॉपर आप देखोगे, सही से समझोगे क्या बोलना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाएगा। तो इसको सिंपली ओपन कर लेना है इंस्टॉल करने के बाद, और ओपन करने के बाद एस यू लिखना है और एस यू लिखने के बाद सिंपली एंटर कर देना है यहाँ पे कुछ इस तरीके से। तो रूट की ये परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पे ग्रांट कर देना है, दे देना है रूट की परमिशन। और जैसे ही यहाँ पे रूट की परमिशन दे दो उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली टाइप करना है प्रॉप्स। तो प्रॉप्स आप यहाँ पे लिख देना, प्रॉप्स सिंपली लिख देना है, उसके बाद एंटर करना है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से प्रॉप्स आपको लिखना है, उसके बाद एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोड लेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस और भी देखने को मिलेंगे नंबर वाइज यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो फर्स्ट में जो एडिट डिवाइस फिंगरप्रिंट है उसी को हमें सेलेक्ट करना है। तो सिंपली यहाँ पे उसके आगे वन लिखा है तो हमें यहाँ पे वन लिखना है, वन लिख करके एंटर करना है। तो टाइप में यहाँ पे सिंपली आप वन लिख देना और वन लिखने के बाद एंटर कर देना है। और एंटर करने के बाद कुछ इस तरीके से फिर से आने वाला है। तो अब यहाँ पे अब आपको पिक ए सर्टिफाइड फिंगरप्रिंट, तो इसके आगे एफ लिखा हुआ है, तो अब हमें यहाँ पे एफ लिखना है, यही वाला आपको यही चीज़ पूरी फॉलो करनी है। यहाँ पे एफ लिख देना यहाँ पे, और एफ लिखने के बाद सिंपली यहाँ पे भी आपको एंटर कर देना है। और एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पे सभी डिवाइस जो भी स्मार्टफोन ब्रांड्स हैं वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे सभी के सभी। आप देख सकते हो गूगल हो या फिर आपका यहाँ पे एसूस का हो या मोटोरोला हो, नोकिया हो, सैमसंग हो, सोनी हो, लेनोवो, रियलमी, सोमी, Redmi, Poco सभी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तब आपको यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, यहाँ पे अब आपको यहीं पे जो है मेन चीज़ सुननी है। अब यहाँ पे आप अगर जैसे कि आप अपने डिवाइस के अंदर कोई पोर्ट रोम यूज़ कर रहे हो और किस डिवाइस से पोर्ट किया गया वो रोम, उसी डिवाइस को सेलेक्ट करना है, आपको अपना डिवाइस सेलेक्ट नहीं करना है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। अगर आपकी खुद की ऑफिशियल रोम आ रही, कोई कस्टम रोम हो या सोमी हो, आपके डिवाइस के लिए ही आ रहा है, आप अदर डिवाइस से पोर्ट हुआ वाला यूज़ नहीं कर रहे हो, तो आपको अपना डिवाइस सेलेक्ट करना है, यूज़ करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन अगर आपका डिवाइस किसी और से किसी और से जो है आपका डिवाइस का रोम पोर्ट होके आ रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे नोट फाइव प्रो यूज़ कर रहा हूँ, अब इसके अंदर मैं कोई जैसे कि MIUI की कोई रोम यूज़ कर रहा हूँ, कोई अदर डिवाइस से पोर्ट होके आ रहा है, जैसे कि नोट टेन प्रो से पोर्ट होके आ रहा है, तो मुझे यहाँ पे अपना नोट फाइव प्रो सेलेक्ट नहीं करना है, नोट टेन प्रो सेलेक्ट करना है। तब आप यहाँ पे समझ गए होंगे किस तरीके जो है ये काम करता है यहाँ पे। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना है यहाँ पे कि अगर किसी अदर डिवाइस से पोर्ट वाला यो रोम यूज़ करो तो आपको उस डिवाइस का यहाँ पे सेलेक्ट करना है डिवाइस। तो मैं यहाँ पे नोट फाइव प्रो का ही कोरवाइस यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे जो है सोमी सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि सोमी सीरीज में आता है रेडमी नोट फाइव प्रो। तो थर्टी है यहाँ पे, तो सिंपली मुझे यहाँ पे थर्टी लिख देना है और थर्टी लिखने के बाद एंटर कर देना है सिंपली यहाँ पे, क्योंकि थर्टी पे सोमी है। बस सोमी के जितने भी सीरीज आते हैं, चाइनीज़ वाले हों या ग्लोबल हो, इंडोनेशियन वाले हो, या फिर आप यहाँ पे देखोगे सभी यहाँ पे लिखा हुआ है, हर एक डिवाइस का दो दो या तीन तीन नेम देखने को मिल जाएगा, ग्लोबल वाला, चाइनीज़ वाला। तो मेरा यहाँ पे नोट फाइव प्रो है, नोट फाइव प्रो यहाँ पे देखने को मिल रहा है ग्लोबल वाला, मीडिया टेक नोट फोर भी दिया गया है। तो इस तरीके से डिवाइस आपको देखने को मिल जाएंगे। और एक चीज़ और आपको यहाँ पे बता दूँ कि यहाँ पे ये मेरा तो नोट फाइव प्रो देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे जैसे कि पोको वाला थोड़ा सा यहाँ पे आप काफ़ी लोगों को पोको डिवाइस अगर पोको सीरीज में ना मिले, क्योंकि यहाँ पे ये तो सोमी वाले पे मैं हूँ, पोको वाला भी है, तो पोको आपको सोमी वाले पे ही मिलेगा, क्योंकि पोको एफ वन सोमी के साथ आया था। फर्स्ट पोको एफ वन जो था सोमी पोको एफ वन आया था इस तरीके से, तो ये इसलिए आपको ये सोमी पे ही मिल रहा है, आप देख सकते हो। तो अगर किसी को डाउट कोई कंफ्यूजन है तो यहाँ पे आ जाना, सोमी के अंदर मिल जाएगा। अगर बाकी आपका डिवाइस नहीं मिले तो इसी तरीके से अदर उस पर जाके एक बार चेक कर लेना कि कहाँ पे आपका डिवाइस है। तो जैसे कि नोट फाइव प्रो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एटी फाइव पे है, जो कि मैं अभी फिलहाल यूज़ कर रहा हूँ, और इसका ही रोम है, किसी दूसरे डिवाइस से पोर्ट वाला मैं यूज़ नहीं कर रहा, तो इसलिए अपना ही डिवाइस मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो 85 नंबर पे है, तो 85 नंबर ही मुझे यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो इस 85 नंबर सिंपली से लिख करके यहाँ पे एंटर कर देना, तो आपका डिवाइस आप जिस भी पे हो सिंपली वो जो है अपना कर लेना। एंड यहाँ पे अब आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉयड वर्जन देखने को मिलेगा वन टू जैसे कि, तो मेरा यहाँ पे नाइन दिखा रहा है। हालांकि मैं जो अभी रोम यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर एंड्रॉयड टेन है। तब यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि आप तो एंड्रॉयड टेन या इलेवन या ट्वेल्व यूज़ कर रहे हो। बस आपको यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपका एंड्रॉयड वर्जन हायर यहाँ पे क्या दिखा रहा है। जैसे मेरा नाइन दिखा रहा है, हाई जो दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पे नाइन वाला यानी कि टू सेलेक्ट करूँगा और ओके कर दूंगा। तो इस तरीके से आपको कर देना। अब यहाँ पे आएगा तो इस पर सिंपली आपको सेम चीज़ करना है, सभी को यस लिख देना, यानी कि वाई लिख करके सिंपली यहाँ पे एंटर कर देना। तो वाई लिखना है और एंटर कर देना है। ये चीज़ आपको सबको फॉलो करना है, ये चीज़ एंटर कर देना है यहाँ पे। एंड उसके बाद एंटर करने के बाद यहाँ पे फिर से आपका प्रोसेस थोड़ा सा होगा यहाँ पे, और उसके बाद आपका यहाँ पे रिबूट करने के लिए आएगा। तो अब यहाँ पे आपको सिंपली वाई लिख करके फिर से एंटर करना है, तो आपका डिवाइस यहाँ पे रिबूट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है प्रॉपर आपका ये मैजिक यहाँ पे आपका जो सेफ्टी नेट है पास हो जाएगा, जिनमें नहीं हो रहा था सेकंड मेथड में आपको इस वाले में यानी कि पास हो जाएगा। तब मैं आपको इस एप्लीकेशन पे चल के सेफ्टी नेट दिखा देता हूँ, जो कि सी टी एस फेल दिखा रहा था पहले।
लेकिन अगर आप यहाँ पे अब देखोगे तो सी टी एस भी पास हो गया, बेसिक वाला भी बिल्कुल पास देखने को मिल रहा है। तो हमारा यहाँ पे कंप्लीट बिल्कुल safetynet pass हो चुका है इसके अंदर में। और अब आपको प्ले स्टोर भी दिखा देता हूँ, हालांकि यहाँ पे प्ले स्टोर क्लियर करने की स्टोरेज ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसके अंदर डायरेक्ट सर्टिफाइड हो जाता है, यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हो डिवाइस is certified. तो ये हमारा यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे पास हो चुका है। तो इस तरीके से सेकंड मेथड के अंदर जो है आप बिल्कुल कंप्लीट हंड्रेड परसेंट चांसेस है आपकी safetynet आपका पास हो जाएगा। तो इस तरीके से आप पास कर पाओगे। अब आपको यहाँ पे एक बार मॉड्यूल भी दिखा देता हूँ, हालांकि वो मॉड्यूल आपको अनइंस्टॉल डिलीट नहीं करना उस मॉड्यूल को, वो मॉड्यूल आपको यहाँ पे सिंपली फ्लश रहने देना इसके अंदर में। और आप अगर यहाँ पे टर्मिनल को अनइंस्टॉल करना चाहते हो तो टर्मिनल ऐप जो है उसको आप अनइंस्टॉल ज़रूर कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आप चाहो तो अनइंस्टॉल टर्मिनल को कर सकते हो अनइंस्टॉल, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। बस मॉड्यूल को आपको अनइंस्टॉल नहीं करना, ना ही magisk के अंदर से जाजिक्स जो है उसको डिसेबल करना, ये सब कुछ नहीं करना है। एंड अब बात करते हैं यहाँ पे कि बैंकिंग ऐप कैसे हाइड करना है आपको। अगर आप चाहे फर्स्ट मेथड से safetynet pass किए हो, सेकंड मेथड किसी से भी किए हो, safetynet pass कर रखे हो magisk पे, तो आपको कैसे करना है। तो यहाँ पे सेटिंग पे सिंपली आना है और यहाँ पे आपका जो कॉन्फ़िगर डिनाई लिस्ट दिया गया है इसके अंदर आपको आना है। और यहाँ पे आने के बाद जो भी बैंकिंग ऐप आपको हाइड करना है, यहाँ पे आप देखोगे सभी आपके बैंकिंग ऐप शो करेंगे। अगर शो नहीं करते हैं तो आप सर्च भी कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे कि क्रोम ही हो गया, अब क्रोम के अंदर जितने भी यहाँ पे इनेबल करने के लिए दिए गए हैं, तो अब आप यहाँ पे आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि बैंकिंग ऐप अगर आप हाइड कर रहे हो तो जितने भी आपको यहाँ पे इनेबल करने के लिए ऑप्शन मिलते हैं, जैसे तीन है, क्रोम में काफ़ी ज़्यादा था, तो इसी तरीके से जिस भी एप्लीकेशन में आपका ज़्यादा हो या कम हो सभी को इनेबल करना है। तो किसी एक को दो को इस तरह नहीं करना है, इसके अंदर जितने भी इनेबल करने के लिए हैं सभी को इनेबल करके ही आपको यहाँ पे हाइड करना है। सिंपली इस तरीके से इनेबल कर लेना है। उसके बाद अपने डिवाइस को आप रिबूट कर दोगे तो आपका वो एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको हाइड करना है। बैंकिंग ऐप्स को आप हाइड कर रहे हो या किसी अदर एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हो उसको आप हाइड कर पाओगे इस तरीके से। तो जो भी उसके अंदर आपको ऑप्शन मिले सिंपली सभी को आपको सेलेक्ट करना है, चाहे जितने उसके ऑप्शन इनेबल करने के लिए हों, जो भी एप्लीकेशन आप कर रहे हो, बैंकिंग ऐप हो या कोई अदर एप्लीकेशन काफ़ी लोग हाइड करते हैं, तो यहाँ पे जो भी कर रहे हो सिंपली सभी को करने के बाद आपको एक बार डिवाइस को रिबूट कर देना है, ठीक है। रिबूट करने के बाद आपका वो एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे बैंकिंग ऐप्स को भी हाइड कर पाओगे या अदर कोई एप्लीकेशन आप हाइड करना चाहो उसको भी हाइड कर पाओगे। तो ये पूरा मेथड था यहाँ पे magisk के लेटेस्ट बिल्ड के अंदर में, लेटेस्ट जो भी आया है इसमें चेंज हो चुकी है सारी चीज़ें। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे सारी चीज़ें कर पाओगे। किस तरीके से safetynet pass करने, दो मेथड मैं बता दिया हूँ। फर्स्ट वाला पहले ट्राई करना, अगर उससे हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता तो फिर सेकंड मेथड आप ट्राई कर लेना। और मैं आपको एग्जाम्पल भी दिखा दिया हूँ दोनों का ही यहाँ पे कि फर्स्ट वाला जो है यहाँ पे कैसे हो चुका था, सेकेंड वाले पे जो है, जो सेकंड वाला मेरा फ़ोन था उसके अंदर क्या था कि उसके अंदर सारे मॉड्यूल फ्लैश करके देख लिया था तो भी पास नहीं हो रहा था। तो सेकंड मेथड में आपको समझा दिया कि किस तरीके से इस तरीके की प्रॉब्लम अगर आपको भी आए कि काफ़ी सारे मॉड्यूल फ्लैश कर लो तो भी safetynet pass ना हो, तो आपको जो है सेकंड मेथड में सारी डिटेल्स मिल गई होगी। अब कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन, किसी के अंदर कोई भी क्वेश्चन हो वहाँ पे डिवाइस को लेकर के तो पूछ लेना। और आप अगर जैसे कि आप रियलमी या कोई भी डिवाइस आप यूज़ कर, अगर कोई पोर्ट रोम आप उसके अंदर यूज़ कर रहे हो या सोमी का डिवाइस है, किसी अदर डिवाइस का पोर्ट रोम यूज़ कर रहे हो, अगर आपको नहीं पता है कि किस डिवाइस से पोर्ट किया गया है आपका रोम आप जो यूज़ कर रहे हो आपके डिवाइस के लिए, जैसे कि ऑफिशियल आना बंद हो जाता है तो फिर पोर्ट रोम आते हैं, यही सब देखने को मिलता है, या फिर कस्टम रोम ऑफिशियली आ रहा है तो ठीक है आपके डिवाइस के लिए रहेगा, लेकिन जो पोर्ट रोम आते हैं वो सब फिर अदर डिवाइस के अगर आपको नहीं पता तो आप जो भी मेंटेनर उस डिवाइस के आप मेंटेनर या डेवलपर से आप जो है पूछ लेना सिंपली कि आप किस डिवाइस से पोर्ट किया तो आपको पता चल जाएगा, उससे फिर दिक्कत कोई नहीं होगा। बाकी और कोई अगर किसी के अंदर कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लेना। हमारे टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो तो काफ़ी लंबी हो गई, बस इसीलिए मैं यहाँ पे स्किप स्किप कहीं पे ज़्यादा उतना कुछ खास नहीं किया, नहीं काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, इसलिए वीडियो यहाँ पे लंबी भी हो गई है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.